वेलकम फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप सीखेंगे कि किसी दिए हुए डेटा को स्कैटर के रूप में MS Excel में किस तरीके से ड्रा करेंगे या चार्ट बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले MS Excel को ओपन करने के बाद में उसमें डेटा को पुट करेंगे। तो यहाँ पर डेटा ऑलरेडी पुट है जो कि यूपी के डिस्ट्रिक्ट हैं और वो पॉपुलेशन वाइज यहाँ पे पुट है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले डेटा को सिलेक्ट करेंगे। डेटा को सिलेक्ट करने के बाद में इंसर्ट पर जाएंगे। इंसर्ट पर जाने के बाद में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा इंसर्ट स्कैटर और bubble chart, तो इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तब यहाँ पर एक स्कैटर का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे चार्ट बनकर तैयार होगा, हो जाएगा, जो कि स्कैटर के रूप में होगा। तो यहाँ पर चार्ट बनकर तैयार हो गया है। तो चेंजिंग, कुछ चेंजिंग आप कर सकते हैं इसमें, जैसा कि ये फॉन्ट शेप, साइज, कलर, ये सब चेंज कर सकते हैं। तो मान लीजिए ये जो किनारे वाला है, अगर इसका जो है शेप, फॉन्ट शेप चेंज करना है तो क्या करेंगे, होम पर जाएंगे। यहाँ से जो आप किस में रखना चाह रहे हैं, टाइम्स इन रोमन, बोल्ड करना चाह रहे हैं, साइज बढ़ाना चाह रहे हैं, कलर जो है ब्लैक करना चाह रहे हैं। इसी तरीके से और भी चेंज कर लेंगे, बोल्ड, फिर इसी तरीके से इसको भी चेंज कर लेंगे। इसको भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से जाके साइज और कलर को भी इसी तरीके से आउटर वाले लाइन को भी चेंज कर सकते हैं, इंटरनल लाइन को भी चेंज कर सकते हैं। इसी तरीके से कॉलम वाले पॉइंट को सिलेक्ट करके इस तरीके से कॉलम वाले को सेट कर, यहाँ पर भी जो है इसको ब्लैक कर सकते हैं। इसी तरीके से नी-, नीचे वाले लाइन को भी ब्लैक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर भी आप चेंज कर सकते हैं, scatter chart लिख सकते हैं, इसको भी टाइम से रोमन में कर सकते हैं, साइज बड़ा कर सकते हैं, ब्लैक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर भी चेंजिंग कर सकते हैं, एक्स सॉरी एक्सिस टाइटल्स के ऑप्शन को सिलेक्ट करके, जैसे यहाँ पे आप पॉपुलेशन लिख सकते हैं, पॉपुलेशन इसको भी आप चेंज कर सकते हैं, टाइम्स इन रोमन, डिस्ट्रिक्ट, ये पॉपुलेशन को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आप लिख सकते हैं।
डिस्ट्रिक्ट्स, तो और ये बने हुए scatter chart को आप कैसे मतलब यूज करेंगे, उसको यूज करने के लिए क्या करना होगा, इसको कंट्रोल सी के साथ में कॉपी करेंगे, उसके बाद में वर्ड पे पेस्ट कर देंगे। वर्ड पर पेस्ट करने के बाद में यहाँ पर आप देख रहे होंगे चार्ट इधर उधर मूव नहीं कर रहा है। उसके लिए क्या करना होगा, फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर रैप टेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करने के बाद में इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, तब जो है ये चार्ट मूव होने लगेगा। इसके अलावा और आप जो है अपने अकॉर्डिंग और भी चेंजिंग कर सकते हैं। यहाँ पे जो कि ऑप्शन है दिखाई दे रहा है, डेटा लेबल्स या अदर का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं नीड के अकॉर्डिंग। आई होप दोस्तों यहाँ पर आप समझ चुके होंगे कि दिए हुए डेटा को scatter chart के रूप में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं या कैसे यूज करते हैं या कैसे बनाते हैं। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए।